नमस्कार दोस्तों, सुप्रभात। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। आज हम बीए प्रथम वर्ष के समाजशास्त्र की प्राथमिक अवधारणा टॉपिक को देखेंगे। बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ sociology को देखेंगे। यह द्वितीय प्रश्न पत्र है। यह सूर्या प्रकाशन द्वारा लिखित पुस्तक है, जो कि नवीन राष्ट्रीय शिक्षा नीति के पाठ्यक्रम अनुसार है। इसमें सबसे पहले हम पाठ्यक्रम देखेंगे समाजशास्त्र की प्राथमिक अवधारणाएँ। इकाई एक देखेंगे समाजशास्त्र का उदय, जिसमें हम कुछ टॉपिक देखेंगे टोटल सात। भारतीय चिंतन की परंपरा, समाजशास्त्र का अर्थ, अध्ययन क्षेत्र, विषय वस्तु और महत्व, समाजशास्त्र की उत्पत्ति एवं विकास, एक विज्ञान के रूप में समाजशास्त्र, समाजशास्त्र में मानवतावादी उन्मुखीकरण, अन्य सामाजिक विज्ञानों के साथ संबंध, समाजशास्त्र और व्यवसाय। इकाई दो में हम मूलभूत अवधारणाएँ देखेंगे, जिसमें हम समाज, व्यक्ति एवं समाज के मध्य संबंध, समुदाय, समिति, संस्था, सामाजिक समूह, सामाजिक संरचना एवं प्रकार्य, परिस्थिति एवं भूमिका को देखेंगे। इकाई तीन में हम सामाजिक संगठन एवं संस्थाएँ देखेंगे। इसमें उसकी अवधारणा, उद्भव, विकास, स्वरूप एवं चुनौतियों को देखेंगे। टोटल सात टॉपिक देखेंगे इसमें। सामाजिक संगठन, सामाजिक व्यवस्था, परिवार, नातेदारी, विवाह, जाति, वर्ग एवं शक्ति और शिक्षा। इकाई चार में हम सामाजिक सांस्कृतिक प्रक्रियाएँ देखेंगे। संस्कृति का अर्थ, विशेषताएँ, प्रकार, संस्कृति के उपादान, सांस्कृतिक विलंबना और संस्कृति एवं सभ्यता को देखेंगे। दूसरे में टॉपिक में हम देखेंगे समाजीकरण, अर्थ, विशेषताएँ, सोपान, अभिकरण, प्रकार एवं महत्व को देखेंगे। तीसरे में हम देखेंगे सामाजिक प्रक्रियाएँ, जिसमें हम सहयोग, व्यवस्थापन, प्रतिस्पर्धा और संघर्ष को देखेंगे। इकाई पाँच में हम सामाजिक नियंत्रण एवं परिवर्तन देखेंगे। सामाजिक नियंत्रण, उसका अर्थ, विशेषताएँ, प्रकार, सामाजिक नियंत्रण के साधन। सामाजिक स्तरीकरण, उसका अर्थ, विशेषताएँ, आधार, स्वरूप। सामाजिक गतिशीलता, उसका अर्थ, विशेषताएँ, प्रकार। सामाजिक परिवर्तन, उसका अर्थ, विशेषताएँ, सामाजिक परिवर्तन के कारण, सामाजिक परिवर्तन के प्रतिमान को देखेंगे। <clears throat> अब डिटेल में हम देख लेते हैं पूरा पाठ्यक्रम। इकाई पहली, जिसमें हम भारतीय चिंतन की परंपरा, ट्रेडिशन ऑफ इंडियन थिंकिंग देखेंगे। प्रश्न पहला जो होगा, भारतीय चिंतन की परंपरा पर एक लेख लिखिए या भारत में समाजशास्त्र का विकास भारतीय चिंतन की परंपरा से प्रभावित है, स्पष्ट कीजिए। दूसरा टॉपिक है समाजशास्त्र, अर्थ, अध्ययन क्षेत्र, विषय वस्तु एवं महत्व, sociology, meaning, scope, subject matter and importance.
प्रश्न दूसरा, समाजशास्त्र क्या है? इस विषय पर प्रमुख समाजशास्त्रियों के विचार स्पष्ट कीजिए अथवा समाजशास्त्र का अर्थ और उसकी परिभाषाओं की विवेचना कीजिए अथवा समाजशास्त्र मानव समाज का विज्ञान है, विवेचना कीजिए। तीसरा प्रश्न कैसा होगा? समाजशास्त्र को परिभाषित कीजिए और इसकी विशेष, इसकी विषय सामग्री की विवेचना कीजिए अथवा समाजशास्त्र को परिभाषित कीजिए और समाजशास्त्र की विषय वस्तु संबंधी समाजशास्त्रियों के विचारों की विवेचना कीजिए अथवा सोरोकिन के अनुसार समाजशास्त्र की विषय वस्तु की विवेचना कीजिए अथवा समाजशास्त्र की विषय वस्तु सामाजिक संबंध है, विभिन्न समाजशास्त्रियों के विचारों के संदर्भ में स्पष्ट कीजिए। अगला प्रश्न होगा, समाजशास्त्र की परिभाषा दीजिए तथा इसकी विषय क्षेत्र के बारे में बताइए अथवा समाजशास्त्र के विषय क्षेत्र के बारे में प्रमुख संप्रदायों की व्याख्या कीजिए अथवा समाजशास्त्र की व्याख्या कीजिए, इसके क्षेत्र की विवेचना कीजिए अथवा यथारूपेण संप्रदाय क्या है, आलोचनात्मक विवेचना कीजिए अथवा समाजशास्त्र के क्षेत्र के संबंध में जॉर्ज सिमेल और इमाइल दुर्खीम के विचारों का परीक्षण कीजिए। <clears throat> पांचवा प्रश्न है, आधुनिक समाज में समाजशास्त्र के महत्व की विवेचना कीजिए अथवा समाजशास्त्र के अध्ययन की क्या उपयोगिता है, व्याख्या कीजिए अथवा समाजशास्त्र के महत्व पर प्रकाश डालिए। तीसरी इकाई है समाजशास्त्र की उत्पत्ति एवं विकास, origin and development of sociology. छठा प्रश्न है, समाजशास्त्र की उत्पत्ति विकास पर संक्षिप्त निबंध लिखिए अथवा समाजशास्त्र आधुनिक विज्ञान है पर उसका इतिहास अति प्राचीन है, इस कथन की व्याख्या कीजिए अथवा समाजशास्त्र के विकास का संक्षिप्त संक्षिप्त में इतिहास बताइए। सातवां प्रश्न है, भारत में समाजशास्त्र के उद्भव और विकास की विवेचना कीजिए अथवा समाजशास्त्र के विकास के इतिहास का विशेषकर भारत के संदर्भ में वर्णन कीजिए। चौथा टॉपिक है एक विज्ञान के रूप में समाजशास्त्र, sociology as a science. आठवां प्रश्न है, समाजशास्त्र की प्रकृति की विवेचना कीजिए या क्या समाजशास्त्र एक विज्ञान है, व्याख्या कीजिए। समाजशास्त्र वैज्ञानिक पद्धतियों का प्रयोग करता है, विवेचना कीजिए या एक सामाजिक विज्ञान के रूप में समाजशास्त्र की प्रकृति की विवेचना कीजिए या विज्ञान की प्रमुख विशेषताएँ क्या है, क्या समाजशास्त्र की प्रकृति को वैज्ञानिक कहा जा सकता है या समाजशास्त्र की वैज्ञानिक प्रकृति की आलोचनात्मक विवेचना कीजिए। नवा प्रश्न है, समाजशास्त्र एक विज्ञान है ना कि प्राकृतिक विज्ञान, समझाइए। पांचवा टॉपिक है समाजशास्त्र में मानवतावादी उन्मुखीकरण, ह्यूमनिस्टिक ओरिएंटेशंस इन sociology.
दसवां प्रश्न है, समाजशास्त्रीय अध्ययन में मानवीय उन्मुखीकरण परिप्रेक्ष्य का क्या अर्थ है, इसकी प्रमुख विशेषताओं की विवेचना कीजिए या समाजशास्त्रीय अध्ययन के मानवीय दृष्टिकोण की व्याख्या कीजिए या समाजशास्त्र के मानवीय परिप्रेक्ष्य से आप क्या समझते विवेचना कीजिए या मानवतावादी परिप्रेक्ष्य की सैद्धांतिक एवं पद्धति शास्त्रीय विशेषताएँ क्या है, इसके बारे में बताइए। छठा टॉपिक है समाजशास्त्र का अन्य सामाजिक विज्ञानों के साथ संबंध, relation of sociology with other social sciences. ग्यारहवां प्रश्न है समाजशास्त्र अन्य समाज विज्ञानों की ना तो गृह स्वामिनी और न दासी अपितु उनकी बहन है। यह सामाजिक अध्ययनों का संकलन नहीं, ना ही योग है, वरन उनका समान अधिकार है। इस कथन की परीक्षा कीजिए तथा समाजशास्त्र एवं अन्य समाज विज्ञानों के मध्य संबंधों की विवेचना कीजिए। यह समाजशास्त्र का अध्ययन प्रारंभ करने वाला दूसरे सामाजिक विज्ञानों को भुलाकर अपने को समाजशास्त्र की चार दीवारी में बंद नहीं कर सकता। गिलिन और गिलिन विवेचना कीजिए। बारहवां प्रश्न है समाजशास्त्र का सामाजिक मानव शास्त्र तथा राजनीति शास्त्र से संबंध बताइए। तेरहवां प्रश्न है, दो भाग हैं इसके। पहला है समाजशास्त्र का इतिहास से संबंध बताइए, दूसरा है समाजशास्त्र का मानव शास्त्र से संबंध लिखिए। चौदहवां प्रश्न है समाजशास्त्र का अर्थशास्त्र एवं मनोविज्ञान से संबंध स्पष्ट कीजिए। सातवां टॉपिक है समाजशास्त्र और व्यवसाय यानी पेशा, sociology and professions. पंद्रहवां प्रश्न है पेशे से क्या आशय है, पेशे की विशेषता लिखिए, व्यवसाय व पेशे में अंतर दीजिए। सोलहवां प्रश्न है पेशे में समाजशास्त्र के उपयोग की विवेचना कीजिए। <clears throat> अब दूसरी इकाई आ जाती है हमारी, इसमें हम आठवां टॉपिक देखेंगे समाजशास्त्र की मूलभूत अवधारणाएं, बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ sociology, समाज, व्यक्ति एवं समाज के मध्य संबंध। तो सत्रहवां प्रश्न है समाज क्या है, समाज की विशेषताएं समझाइए, समाज की सामान्य विशेषताएं क्या है, सामान्य समाज और एक समाज में विभेद कीजिए, समाज की सामान्य विशेषताएं क्या है, समाज और एक समाज में विभेद स्पष्ट कीजिए। समाज सामाजिक संबंध की वह प्रणाली है जिसके द्वारा हम जीवित रहते हैं, मैकाइवर अपने विचार प्रकट कीजिए, मैकाइवर ने ये कहा था, इसको अपने विचारों में बताइए। अथवा समाज किसे कहते हैं, इसके आवश्यक तत्व क्या है बताइए। अठारहवां प्रश्न है व्यक्ति और समाज के पारस्परिक संबंधों का वर्णन कीजिए या व्यक्ति और समाज के संबंधों को उदाहरण सहित समझाइए या व्यक्ति तथा समाज के पारस्परिक संबंधों की विवेचना कीजिए या समाज और व्यक्ति एक दूसरे के पूरक धारणाएं हैं, एक के अभाव में दूसरे का अस्तित्व नहीं, इस कथन को स्पष्ट कीजिए। समुदाय, समिति एवं संस्था, उन्नीसवां प्रश्न, समुदाय की परिभाषा दीजिए, इसकी विशेषताओं का वर्णन कीजिए या विवेचना कीजिए।
समुदाय के आधार क्या है? कुछ सीमावर्ती समुदायों के उदाहरण दीजिए। समुदाय एवं समाज का अंतर स्पष्ट कीजिए। बीसवां प्रश्न है, समिति की परिभाषा दीजिए तथा इसके आवश्यक तत्वों पर प्रकाश डालिए। समिति से आप क्या समझते हैं? समिति के लक्षणों का संक्षिप्त विवेचन करिए। क्या राज्य एक समिति, इसके बारे में बताइए। इक्कीसवां प्रश्न है, समिति के समाजशास्त्रीय महत्व की विवेचना कीजिए। बाईसवां प्रश्न है, संस्था से आप क्या समझते हैं, इसकी विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। तो संस्था की विशेषताएँ बतानी है आपको। संस्था से आपका क्या आशय है, संस्था का विकास किस प्रकार होता है अथवा समाज में संस्था के जन्म एवं विकास की प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। तेईसवां प्रश्न है, संस्था की परिभाषा दीजिए। सामाजिक संस्थाओं के प्रकारों को समझाते हुए इसका समाजशास्त्रीय महत्व स्पष्ट कीजिए अथवा संस्था के प्रमुख कार्यों का वर्णन कीजिए। सामाजिक समूह के बारे में देखेंगे। सामाजिक समूह की अवधारणा समझाइए। सामाजिक समूह से आप क्या समझते हैं, इसकी विशेषताओं का वर्णन कीजिए। सामाजिक समूह क्या है, इसकी विशेषताओं का वर्णन कीजिए। सामाजिक समूह की परिभाषा देते हुए इसकी प्रमुख विशेषताएँ एवं प्रकृति बताइए। समाज पच्चीसवां प्रश्न है, सामाजिक समूह के निर्माण के प्रमुख आधार क्या है? सामाजिक समूह के प्रमुख प्रकारों का वर्णन कीजिए अथवा सामाजिक समूह के वर्गीकरण के प्रमुख आधारों की विवेचना कीजिए। सामाजिक संरचना एवं प्रकार्य। छब्बीसवां प्रश्न, सामाजिक संरचना की अवधारणा को स्पष्ट कीजिए। सामाजिक संरचना समाजशास्त्र की आधारभूत अवधारणा स्पष्ट कीजिए। सामाजिक संरचना का अर्थ एवं परिभाषाएँ लिखिए। सामाजिक संरचना की अवधारणा के बारे में विभिन्न विचारकों के मत स्पष्ट कीजिए। सत्ताईसवां प्रश्न है, सामाजिक संरचना के प्रमुख लक्षणों एवं तत्वों का उल्लेख कीजिए अथवा सामाजिक संरचना से आप क्या समझते हैं, इसकी प्रमुख विशेषताएँ क्या है बताइए। अट्ठाईसवां प्रश्न है, प्रकार की अवधारणा स्पष्ट करते हुए उसकी प्रमुख विशेषताएँ लिखिए अथवा प्रकार से आप क्या समझते हैं, इसकी प्रमुख विशेषताएँ बताइए। अगला टॉपिक है पारिस्थितिकी एवं भूमिका। उनतीसवां प्रश्न है, पारिस्थितिकी की परिभाषा दीजिए। समाज में पारिस्थितिकी के निर्धारण के क्या आधार है अथवा पारिस्थितिकी की परिभाषा दीजिए। पारिस्थितिकी की महत्वपूर्ण विशेषताओं का वर्णन कीजिए अथवा व्यक्ति की पारिस्थितिकी को निर्धारित करने वाले कारकों का उल्लेख कीजिए अथवा पारिस्थितिकी की परिभाषा दीजिए। पारिस्थितिकी के मुख्य निर्धारकों की विवेचना कीजिए। तीसवा प्रश्न है, कार्य की अवधारणा को समझाइए। स्थिति और कार्य के परस्पर संबंध को स्पष्ट कीजिए। कार्य अथवा भूमिका को परिभाषित करते हुए उसकी विशेषताओं पर प्रकाश डालिए।
कार्य और भूमिका निर्धारण के विभिन्न आधारों का उल्लेख कीजिए तथा पारिस्थिति एवं कार्य में अंतर स्पष्ट कीजिए। इकतीसवां है पारिस्थिति यानी स्टेटस और भूमिका यानी रोल के सामाजिक महत्व पर सामाजिक महत्व पर प्रकाश डालिए। तृतीय इकाई को देखेंगे। नवा टॉपिक है सामाजिक संगठन, सोशल ऑर्गेनाइजेशन। बत्तीसवां प्रश्न है सामाजिक संगठन की परिभाषा दीजिए, सामाजिक संगठन की विशेषताओं का वर्णन कीजिए अथवा इलियट तथा मेरिल द्वारा प्रतिपादित सामाजिक संगठन की अवधारणा की विवेचना कीजिए। सामाजिक संगठन सापेक्ष अवधारणा है, इस कथन की विवेचना कीजिए अथवा सामाजिक संगठन की अवधारणा को समझाइए, इसके तत्वों की विवेचना कीजिए अथवा सामाजिक संगठन क्या है, सामाजिक संगठन के लक्षणों का संक्षेप में वर्णन कीजिए। तैंतीसवां प्रश्न है सामाजिक संगठन को परिभाषित कीजिए, सामाजिक संगठन को प्रोत्साहित करने वाले कारकों को निर्धारित कीजिए, सामाजिक संगठन के समाजशास्त्रीय महत्व का वर्णन कीजिए। दसवां टॉपिक है सामाजिक व्यवस्था, सोशल सिस्टम। सामाजिक व्यवस्था क्या है, सामाजिक व्यवस्था की मुख्य विशेषताओं का उल्लेख कीजिए अथवा सामाजिक व्यवस्था की अवधारणा स्पष्ट कीजिए तथा इसकी विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। सामाजिक व्यवस्था के आवश्यक तत्वों का वर्णन करते हुए इसका वर्गीकरण कीजिए अथवा सामाजिक व्यवस्था से आप क्या समझते हैं, इसके प्रमुख तत्वों की व्याख्या कीजिए। ग्यारहवां प्रश्न है परिवार, विवाह एवं नातेदारी, फैमिली, मैरिज एंड किनशिप। छत्तीसवां प्रश्न है, ग्यारहवां टॉपिक का छत्तीसवां प्रश्न है परिवार की परिभाषा दीजिए और इसके आधार एवं प्रकार्य बताइए अथवा परिवार के प्रकार्यों की विवेचना कीजिए। आधुनिक समय में क्या इन प्रकार्यों में कुछ परिवर्तन हुए हैं अथवा आधुनिक परिवार में हो रहे प्रमुख संरचनात्मक तथा प्रकार्यात्मक परिवर्तनों के विषय में संक्षेप में लिखिए। सैंतीसवां प्रश्न है परिवार के सामान्य एवं विशिष्ट लक्षणों की विवेचना कीजिए अथवा संघ के रूप में परिवार की प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। अड़तीसवां प्रश्न है परिवार का समाजशास्त्रीय महत्व बताइए अथवा एक समूह संस्था के रूप में समाज में परिवार के महत्व का वर्णन कीजिए। उनतालीसवां प्रश्न है विवाह से आपका क्या अभिप्राय है, इसके स्वरूप की विवेचना कीजिए अथवा बहुपतित्व की प्रमुख विशेषताओं को स्पष्ट कीजिए और उसके लिए उत्तरदायी कारकों को निश्चित कीजिए। चालीसवां प्रश्न है विवाह के सामाजिक कार्य या महत्व का उल्लेख करते हुए इसके उद्देश्यों पर प्रकाश डालिए। इकतालीसवां प्रश्न है नातेदारी का अर्थ एवं परिभाषा दीजिए और उसकी प्रमुख श्रेणियों का उल्लेख कीजिए अथवा नातेदारी को आप किन प्रमुख श्रेणियों में विभाजित कर सकते हैं, प्रत्येक श्रेणी की प्रकृति को उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। बयालीस, नातेदारी संज्ञाओं का अर्थ बताते हुए उसके प्रकारों का वर्णन कीजिए अथवा नातेदारी शब्दावली या संज्ञाओं को स्पष्ट कीजिए अथवा नातेदारी शब्दावली का अर्थ बताइए और शब्दावली विभेदीकरण के आधारों की विवेचना कीजिए अथवा वर्गीकृत और विशिष्ट नातेदारी संज्ञाओं का अर्थ बताइए तथा इसके पारस्परिक अंतर को स्पष्ट कीजिए। बारहवां टॉपिक, जाति, वर्ग, शक्ति एवं शिक्षा, caste, class, power and education. तैतालीसवां है टॉप प्रश्न, जाति की परिभाषा दीजिए और उसकी विशेषताओं की व्याख्या कीजिए। जाति एक बंध वर्ग है, विवेचना कीजिए। सामाजिक स्तरीकरण के आधार के रूप में जाति की विवेचना कीजिए। चवालीसवां प्रश्न, जाति की परिभाषा दीजिए, जाति की विशेषता एवं कार्य बताइए। पैंतालीसवां प्रश्न, जाति प्रथा में परिवर्तन के लिए उत्तरदायी कारक कौन से हैं? जाति व्यवस्था में होने वाले परिवर्तनों के कारण सहित व्याख्या दीजिए। आधुनिक समाज में जाति में क्या परिवर्तन हो रहे हैं, स्पष्ट कीजिए। छियालीसवां प्रश्न है, वर्ग की व्याख्या कीजिए, इसकी विशेषताएं लिखिए। वर्ग की अवधारणा को स्पष्ट कीजिए एवं वर्ग के प्रमुख आधार बताइए या वर्ग की परिभाषा दीजिए और वर्ग निर्माण के प्रमुख आधारों का वर्णन कीजिए। सैंतालीस प्रश्न है, जाति और वर्ग में अंतर स्पष्ट कीजिए। अड़तालीसवां प्रश्न है, शक्ति की अवधारणा को समझाइए, शक्ति की विशेषताएं लिखिए या शक्ति की परिभाषा दीजिए और इसकी विशेषताएं बताइए या सामाजिक स्तरीकरण के आधार के रूप में शक्ति की अवधारणा स्पष्ट कीजिए। उनचासवां प्रश्न है, शक्ति की परिभाषा दीजिए, शक्ति के प्रमुख प्रकारों का वर्णन कीजिए या शक्ति के विभिन्न स्वरूप क्या हैं बताइए। पचासवां प्रश्न है, सामाजिक स्तरीकरण के आधार रूप में शिक्षा को स्पष्ट कीजिए या शिक्षा की परिभाषा दीजिए, शिक्षा के विभिन्न प्रकार कौन से हैं या शिक्षा के कुछ महत्वपूर्ण उद्देश्यों की विवेचना कीजिए। व्यक्तिगत एवं सामाजिक कल्याण के संबंध में किस उद्देश्य विशेष पर आप बल देना चाहेंगे। इक्यावनवा प्रश्न है, शिक्षा के कार्यों का संक्षेप में विवेचन कीजिए। आपकी राय में उनमें से कौन से अधिक महत्वपूर्ण हैं अथवा आपके मत अनुसार मानव जीवन में शिक्षा के क्या कार्य होने चाहिए। चौथी इकाई है, तेरहवा टॉपिक है संस्कृति, कल्चर, अर्थ, मीनिंग, विशेषता, करैक्टरिस्टिक्स, प्रकार, टाइप एवं उपादान, कंपोनेंट्स। बारहवां प्रश्न है, संस्कृति की परिभाषा दीजिए, इसकी विशेषताओं को समझाइए अथवा संस्कृति की अवधारणा की विवेचना कीजिए या संस्कृति की विशेषताओं का वर्णन कीजिए या संस्कृति क्या है, संस्कृति की प्रकृति पर प्रकाश डालिए। तिरपनवा प्रश्न है, संस्कृति की परिभाषा दीजिए, संस्कृति के आवश्यक तत्वों का उल्लेख कीजिए। चौवनवा प्रश्न है, व्यक्ति के विकास में संस्कृति के कार्यों की विवेचना कीजिए अथवा संस्कृति की परिभाषा दीजिए, संस्कृति की हमारे जीवन में क्या भूमिका है बताइए।
अथवा संस्कृति की परिभाषा दीजिए, संस्कृति के कार्यों की विवेचना कीजिए। पचपनवा प्रश्न है, संस्कृति के निर्माणक अंगों की विवेचना कीजिए अथवा संस्कृति के उपादानों पर एक संक्षिप्त लेख लिखिए अथवा निम्नलिखित पर टिप्पणी कीजिए। संस्कृति तत्व, संस्कृति संकुल, संस्कृति प्रतिमान, संस्कृति क्षेत्र। छप्पनवा प्रश्न है, सांस्कृतिक इकाई से आप क्या समझते हैं, इसकी प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। सत्तावनवा प्रश्न है, संस्कृति संकुल पर संक्षिप्त नोट लिखिए या सांस्कृतिक संकुल की अवधारणा स्पष्ट रूप से समझाइए। अट्ठावनवा प्रश्न है, सांस्कृतिक क्षेत्र की अवधारणा को स्पष्ट कीजिए। उनसठवां प्रश्न है, सांस्कृतिक प्रतिमान की अवधारणा और अर्थ स्पष्ट कीजिए। सांस्कृतिक विलंबना टॉपिक है। साठवां प्रश्न है, सांस्कृतिक विलंबना की अवधारणा की व्याख्या कीजिए अथवा आगबर्न आगबर्न के सांस्कृतिक विलंबना सिद्धांत की आलोचनात्मक विवेचना कीजिए अथवा सांस्कृतिक विलंबना पर एक लेख लिखिए। अगला टॉपिक है संस्कृति एवं सभ्यता। इकसठ बासठ प्रश्न आएँगे इसमें। इकसठवां प्रश्न है, सभ्यता की परिभाषा दीजिए, सभ्यता और संस्कृति में अंतर स्पष्ट कीजिए अथवा सभ्यता की परिभाषा दीजिए, सभ्यता और संस्कृति में अंतर स्पष्ट करते हुए विवेचना कीजिए। बासठवां प्रश्न है, संस्कृति तथा सभ्यता में परस्पर संबंध का वर्णन कीजिए अथवा संस्कृति एवं सभ्यता अन्योन्याश्रित है एवं अंतःक्रियाशील है, इसकी व्याख्या कीजिए। चौदहवां टॉपिक है समाजीकरण, अर्थ विशेषताएँ, सोपान अभिकरण, प्रकार एवं महत्व। Socialization, meaning, characteristics, stages, agencies, types and importance. अर्थ यानी मीनिंग, करेक्टरिस्टिक्स यानी विशेषताएँ, स्टेजेस यानी सोपान, एजेंसीज यानी अभिकरण, टाइप्स प्रकार, इम्पोर्टेंस महत्व। समाजीकरण की परिभाषा दीजिए तथा समाजीकरण की प्रक्रिया की विवेचना कीजिए अथवा समाजीकरण से क्या आशय है, इसके कुछ प्रमुख कारकों का विवेचना कीजिए जो समाजीकरण में योग देते हैं अथवा समाजीकरण की प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। चौसठवां प्रश्न है, समाजीकरण क्या है, इसके विभिन्न साधनों की व्याख्या कीजिए अथवा व्यक्ति के समाजीकरण में किन प्रमुख संस्थाओं का योग होता है, इन सब में आप किसे सबसे अधिक महत्वपूर्ण मानते हैं अथवा समाजीकरण की व्याख्या कीजिए और व्यक्ति के विकास में परिवार एवं स्कूल के महत्व का मूल्यांकन कीजिए। पंद्रहवां टॉपिक है सामाजिक प्रक्रियाएँ, सहयोग, व्यवस्थापन, प्रतिस्पर्धा एवं संघर्ष। Social process, cooperation, accommodation, competition and conflict. सामाजिक प्रक्रियाएँ, सोशल प्रोसेस, सहयोग, कोऑपरेशन, व्यवस्थापन, अकोमोडेशन, प्रतिस्पर्धा, कंपटीशन, संघर्ष, कॉन्फ्लिक्ट। पैंसठवां प्रश्न है, सामाजिक प्रक्रिया से क्या आशय है, सामाजिक प्रक्रिया के प्रमुख लक्षणों को स्पष्ट कीजिए। सामाजिक छाछठवां प्रश्न है, सामाजिक प्रक्रिया के प्रमुख प्रकारों को स्पष्ट कीजिए अथवा निम्न पर टिप्पणी लिखिए।
पहला है सहयोग, दूसरा व्यवस्थापन, तीसरी प्रतिस्पर्धा, चौथा संघर्ष। चौथा क्या है? संघर्ष। इकाई पांचवी है, सोलहवां टॉपिक है सामाजिक नियंत्रण, सोशल कंट्रोल। उसका अर्थ, विशेषताएँ, प्रकार और साधन बताने हैं। Meaning, characteristics, types and means बताने, साधन यानी मीन्स। अगला प्रश्न सिक्सटी सेवन, सामाजिक नियंत्रण को परिभाषित कीजिए, समाज में इसके महत्व की विवेचना कीजिए अथवा सामाजिक नियंत्रण क्यों आवश्यक है बताइए अथवा सामाजिक नियंत्रण की अवधारणा की व्याख्या कीजिए। आधुनिक समाजों में सामाजिक नियंत्रण की आवश्यकता को स्पष्ट कीजिए। अड़सठवां प्रश्न है, सामाजिक नियंत्रण के प्रमुख स्वरूपों का उल्लेख कीजिए अथवा सामाजिक नियंत्रण के विभिन्न प्रकारों का वर्णन कीजिए। सत्रहवां टॉपिक है, सामाजिक स्तरीकरण, अर्थ विशेषताएँ, आधार एवं स्वरूप को बताना है। सामाजिक स्तरीकरण को कहते हैं सोशल स्ट्रेटिफिकेशन। अर्थ यानी मीनिंग, विशेषता यानी करेक्टरिस्टिक्स, आधार यानी बेसिस और स्वरूप यानी फॉर्म्स। ये सब बताना है आपको। यहाँ पे तीन प्रश्न देखेंगे, sixty nine, seventy, seventy one. तो उनहत्तरवां प्रश्न है, सामाजिक स्तरीकरण की परिभाषा दीजिए, सामाजिक स्तरीकरण के प्रमुख आधारों का वर्णन कीजिए या स्तरीकरण क्या है, इसके प्रमुख लक्षणों की विवेचना कीजिए। सत्तरवां प्रश्न है, सामाजिक स्तरीकरण के प्रमुख स्वरूपों का संक्षिप्त विवेचना कीजिए। इकहत्तरवां प्रश्न है, सामाजिक स्तरीकरण क्या है, सामाजिक स्तरीकरण के समाजशास्त्रीय महत्व को लिखिए अथवा सामाजिक स्तरीकरण की परिभाषा दीजिए, सामाजिक स्तरीकरण के कार्यों की विवेचना कीजिए अथवा सामाजिक स्तरीकरण की आवश्यकता एवं महत्व की विवेचना कीजिए। अठारहवां टॉपिक है सामाजिक गतिशीलता, सोशल मोबिलिटी, अर्थ विशेषता एवं प्रकार बताना है, मीनिंग, करेक्टरिस्टिक्स एंड टाइप्स। बहत्तरवां और तिहत्तरवां प्रश्न आएगा इसमें। बहत्तरवां प्रश्न है सामाजिक गतिशीलता की अवधारणा एवं विशेषता स्पष्ट कीजिए या सामाजिक गतिशीलता से आप क्या समझते हैं, इसके लक्षण स्पष्ट कीजिए। अगला प्रश्न है सेवेंटी थर्ड, सामाजिक गतिशीलता के प्रमुख प्रकार एवं स्वरूप बतलाइए अथवा ऊर्ध्वाधर और क्षैतिजीय गतिशीलता में विभेद कीजिए। ऊर्ध्वाधर और क्षैतिजीय गतिशीलता में विभेद करना है अथवा ऊर्ध्वाधर और अनुप्रस्थ गतिशीलता में भेद करना है। उन्नीसवां टॉपिक है सामाजिक परिवर्तन, अर्थ विशेषताएँ, कारक एवं प्रतिमान, social change, meaning, characteristics, factors and patterns. प्रतिमान यानी पैटर्न्स, कारक यानी फैक्टर्स। चौहत्तरवां प्रश्न है सामाजिक परिवर्तन से आप क्या समझते हैं, इसकी प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए अथवा सामाजिक परिवर्तन की धारणा को स्पष्ट कीजिए, सामाजिक परिवर्तन के विभिन्न प्रकारों का उल्लेख कीजिए। पचहत्तरवां प्रश्न है सेवेंटी फिफ्थ, सामाजिक परिवर्तन के विभिन्न कारक क्या हैं उल्लेख कीजिए अथवा सामाजिक परिवर्तन के विभिन्न कारकों का संक्षिप्त विवेचन कीजिए। अब पहला टॉपिक देख लेते हैं, भारतीय चिंतन की परंपरा, ट्रेडिशन ऑफ इंडियन थिंकिंग। भारतीय चिंतन की परंपरा पर एक लेख लिखिए अथवा भारत में समाजशास्त्र के विकास भारतीय चिंतन की परंपरा से प्रभावित है, स्पष्ट कीजिए। उत्तर है भारतीय चिंतन की परंपरा, ट्रेडिशन ऑफ इंडियन थिंकिंग।
भारत में समाजशास्त्र के विकास की द्वितीय प्रवृत्ति के समर्थकों के अनुसार भारतीय समाजशास्त्री चिंतन की धारा का आधार पाश्चात्य समाजशास्त्री सिद्धांत नहीं होकर भारतीय परंपरागत सिद्धांत होने चाहिए। भारतीय समाज और संस्कृति में कुछ ऐसी विशेषता है जिन्हें पाश्चात्य समाजशास्त्री सिद्धांतों का अंधानुकरण करके ठीक से नहीं समझा जा सकता। ऐसी स्थिति में भारत में समाजशास्त्र का विकास परंपरागत भारतीय समाजशास्त्री सिद्धांतों के आधार पर ही किया जाना चाहिए। ऐसा करने पर ही हम भारतीय समाज को सही परिप्रेक्ष्य में समझ सकेंगे। इस प्रवृत्ति के समर्थकों में Shri Anand Kumar Swami, doctor Bhagwan Das, professor A K Saran, doctor Nagendra, Narmadeshwar Prasad आदि हैं। श्री आनंद कुमार स्वामी तथा डॉक्टर भगवान दास ने भारतीय संस्कृति का काफ़ी गहनता के साथ अध्ययन किया है। इन विद्वानों की मान्यता है कि पश्चिम से लिए गए सिद्धांतों एवं अवधारणाओं के आधार पर हम भारत को ठीक से नहीं समझ पाएँगे। भारतीय समाज और पाश्चात्य समाजों के सामाजिक मूल, जीवन दर्शन एवं संस्कृति में कुछ ऐसे मौलिक अंतर हैं कि पाश्चात्य सिद्धांत यहाँ के लोगों को भारतीय समाज को वास्तविक रूप से समझने में मदद नहीं कर पाएँगे। इन दोनों विद्वानों के अनुसार परंपरागत भारतीय विचारों का अध्ययन तार्किक दृष्टि से किया जाना चाहिए। प्रोफेसर सरन ने भारतीय समाज की संरचना के अध्ययन के लिए सामाजिक मूल्यों को भली भांति समझने पर ज़ोर दिया। प्रोफेसर नर्मदेश्वर प्रसाद ने जाति व्यवस्था के अध्ययन के आधार पर भारतीय समाज और संपूर्ण जीवन व्यवस्था को समझाने का प्रयत्न किया। इन सभी विद्वानों की मान्यता है कि भारतीय समाज, सामाजिक संस्थाएँ और संस्कृति इतने व्यापक एवं जटिल हैं कि इनके अध्ययन से हम संपूर्ण भारतीय समाज व्यवस्था को ठीक से समझ सकते हैं। आज अधिकतर समाजशास्त्री यह मानने को तैयार नहीं है कि केवल परंपरागत भारतीय सिद्धांतों के आधार पर ही भारत में समाजशास्त्र का विकास किया जाना चाहिए। आजकल लोग बौद्धिक समन्वय में विश्वास करते हैं। पाश्चात्य देशों में समाजशास्त्र के क्षेत्र में जो कुछ कार्य हुआ है, उस पर भारतीय परिप्रेक्ष्य में विचार किया जाना चाहिए। यहाँ दृष्टिकोण यह नहीं होना चाहिए कि जो कुछ परंपरागत भारतीय चिंतन या सिद्धांत है, उन्हें हमें छोड़ देना ही चाहिए तथा जो कुछ पाश्चात्य उसे ग्रहण ही कर लेना चाहिए। ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। भारत की समाज व्यवस्था को ठीक से समझने और यह समाजशास्त्र के एक विज्ञान के रूप में विकास में न केवल परंपरागत भारतीय सिद्धांतों का बल्कि जहाँ आवश्यक और लाभप्रद हो, पाश्चात्य समाजशास्त्री सिद्धांतों एवं अवधारणाओं का भी सहारा लिया जाना चाहिए। अगला अध्याय समाजशास्त्र, अर्थ, अध्ययन क्षेत्र, विषय वस्तु एवं महत्व, sociology meaning, scope, subject matter and importance. प्रश्न है, समाजशास्त्र क्या है? इस विषय पर प्रमुख समाजशास्त्रियों के विचार स्पष्ट कीजिए अथवा समाजशास्त्र का अर्थ और उसकी परिभाषाओं की विवेचना कीजिए अथवा समाजशास्त्र मानव समाज का विज्ञान है, विवेचना कीजिए। उत्तर देख लेते हैं समाजशास्त्र की अवधारणा।
बहुत प्राचीन समय से ही मानव समाज और उसका समूह अपनी समस्याओं के संबंध में चिंतन करता रहा है। वैसे ही यह सत्य है कि मानव प्रकृति से दार्शनिक होता है। Don Martindale Don Martindale का कहना है कि यदि मानव प्रकृति से दार्शनिक है तो स्वाभाविक रूप से ही समाजशास्त्री भी है, क्योंकि सामाजिक जीवन उसका स्वाभाविक उद्देश्य है। इस दृष्टि से समाजशास्त्र उतना ही प्राचीन है जितना कि मानव समाज। फिर भी समाजशास्त्र अधिक प्राचीन नहीं है। यह एक नवीन सामाजिक विज्ञान है जिसका उद्विकास एवोल्यूशन उन्नीसवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में हुआ। समाजशास्त्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम ऑगस्ट काम्टे ने सन 1838 में किया था, जिसे उसने सोशल फिजिक्स, सामाजिक भौतिक का नाम दिया। उसके पश्चात उस विद्वान के समाजशास्त्र sociology के नाम से पुकारा। इसके पश्चात उस विद्वान ने समाजशास्त्र को sociology नाम से पुकारा। इस कारण अगस्ट कॉम्टे 1798 टू 1857 को समाजशास्त्र का जनक कहा जाता है। अठारह में इन्होंने नाम दिया था sociology का, समाजशास्त्र शब्द का प्रयोग किया था। और कब से कब तक रहे? सत्रह से अठारह सौ सत्तावन तक। आगे चलकर स्पेंसर, दुर्खीम और वेबलेन आदि समाजशास्त्रियों ने इस विज्ञान के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया। समाजशास्त्र का शाब्दिक अर्थ, समाजशास्त्र इंग्लिश इंग्लिश शब्द जिसको हम अंग्रेजी कहते हैं, इंग्लिश कहते हैं, उसके sociology का हिंदी रूपांतरण है। अंग्रेजी शब्द इंग्लिश वर्ड का sociology लैटिन भाषा के शब्द सोशियस व ग्रीक भाषा के शब्द लोगोस से मिलकर बना है। सोशियस का अर्थ है समाज, लोगोस का अर्थ है ज्ञान विज्ञान। इस प्रकार समाज शास्त्र का शाब्दिक अर्थ समाज का विज्ञान या समाज के अध्ययन से है। समाजशास्त्र शब्द का निर्माण चूँकि दो विभिन्न भाषाओं से हुआ था, इसे रॉबर्ट बीर स्टीड ने दो भाषाओं की दोगली संतान बताया है। उन्नीसवीं शताब्दी के एक दार्शनिक एवं सामाजिक विचारक जॉन स्टुअर्ट मिल ने इस नूतन विज्ञान के लिए इथोलॉजी शब्द कहने का सुझाव दिया, परंतु यह नाम प्रत्यक्ष रूप से अन्य विद्वानों को आकर्षित न कर सका। उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में ब्रिटिश समाजशास्त्री हर्बर्ट स्पेंसर ने समाज के क्रमबद्ध अध्ययन का सूत्रपात किया और अपनी पुस्तक का शीर्षक sociology रखा। इसका उन्होंने कारण बताया कि हमारे प्रतीकों की सुझावपूर्णता एवं सुविधापूर्णता अपनी व्युत्पत्ति की वैधता की तुलना में अधिक महत्वपूर्ण होती है। इस प्रकार इस नूतन विज्ञान का नाम स्थायी रूप से समाजशास्त्र ही पड़ गया और स्पेंसर के योगदान के परिणाम स्वरूप ही यह विज्ञान के रूप में आगे बढ़ सका।
समाजशास्त्र की परिभाषा है। समाजशास्त्र की परिभाषा के संबंध में विद्वान एकमत नहीं है। समाजशास्त्रियों ने अपने अपने दृष्टिकोणों और विचारों के आधार पर समाजशास्त्र को परिभाषित करने का प्रयास किया है। समाजशास्त्रियों की विभिन्न विचारधाराओं के आधार पर समाजशास्त्र की परिभाषाओं को निम्न श्रेणियों में बांटकर अध्ययन किया जा सकता है। पहली है समाजशास्त्र समाज का अध्ययन है। समाजशास्त्र समाज के अध्ययन के रूप में परिभाषित करने वाले विचार को का मत है कि समाजशास्त्र किसी एक भाग का अध्ययन नहीं करता, बल्कि यह संपूर्ण समाज का अध्ययन करता है। समाज के अध्ययन के रूप में समाजशास्त्र की परिभाषा दो रूपों में की गई है, समाज का विज्ञान तथा मानव समाज का विज्ञान। समाजशास्त्र समाज के विज्ञान के रूप में, इसके अनुसार समाजशास्त्र किसी ना किसी रूप में समाज के अध्ययन का विज्ञान है। इस संदर्भ में निम्न परिभाषाएँ दी गई हैं। गिडिंग्स ने कहा है, G I double D I N G S, Giddings ने कहा है, समाजशास्त्र समाज का वैज्ञानिक अध्ययन है। समाजशास्त्र समाज की एक समग्र इकाई के रूप में व्यवस्थित वर्णन एवं व्याख्या है। वार्ड ने कहा है, W A R D Ward, समाजशास्त्र समाज का वैज्ञानिक अध्ययन है। ओडम ने कहा, O D U M Odum, समाजशास्त्र वह विज्ञान है जो समाज का अध्ययन करता है। उक्त परिभाषाओं के अध्ययन से इतना स्पष्ट है या अवश्य स्पष्ट होता है कि समाजशास्त्र समाज का विज्ञान है, लेकिन इन परिभाषाओं से यह स्पष्ट नहीं होता कि समाज क्या है। अगला है हमारा समाजशास्त्र मानव समाज के विज्ञान के रूप में। इसके अनुसार समाजशास्त्र वह विज्ञान है जिसके अंतर्गत मानव समाज का अध्ययन किया जाता है। इस श्रेणी में आने वाली कतिपय प्रमुख परिभाषा निम्नलिखित हैं। Fairchild, F A I R C H I L D, इन्होंने कहा समाजशास्त्र मनुष्य और उस उनके एक दूसरे के प्रति संबंधों में मानव पर्यावरण का अध्ययन है। Cuber, C U B E R, Cuber ने कहा समाजशास्त्र को मानव संबंधों के वैज्ञानिक ज्ञान की शाखा कहा जा सकता है। ब्लैकमार तथा Gillin, B L A C K M A R Blackmar तथा G I L L I N Gillin, समाजशास्त्र मानव जाति के संबंध से उत्पन्न समाज की घटनाओं या प्रघटनाओं का अध्ययन करता है। समाजशास्त्र मानव जाति के संबंध से उत्पन्न समाज की प्रघटनाओं का अध्ययन करता है। जी डंकन मिचेल ने कहा, G D U N C N Duncan M I T C H E double L Mitchell, G Duncan Mitchell ने कहा समाजशास्त्र मानव समाज की संरचनात्मक पक्षों का विवरणात्मक एवं विश्लेषणात्मक विश्लेषणात्मक शास्त्र है। अगला है समाजशास्त्र सामाजिक अंतःक्रियाओं का अध्ययन करता है। इस विचारधारा के अनुसार समाज का वास्तविक आधार समाज सामाजिक संबंध नहीं बल्कि सामाजिक अंतःक्रियाएं हैं। इस विचार की प्रमुख परिभाषाएं निम्नलिखित हैं। आगबर्न एवं Nimkoff, O G B U R N Ogburn एवं N I M C O F F E Nimkoff समाजशास्त्र सामाजिक जीवन का वैज्ञानिक अध्ययन है। गिलिन और गिलिन। समाजशास्त्र को यदि व्यापक अर्थ में लिया जाए तो व्यक्तियों के एक दूसरे को संपर्क में आने से उत्पन्न होने वाली अंतःक्रियाओं का अध्ययन मात्र है। P A Sorokin P A S O R O K I N Sorokin. समाजशास्त्र सामाजिक सांस्कृतिक घटनाओं के सामान्य रूपों, प्रकारों और अनेक अंतर संबंधों का सामान्य विज्ञान है। Ginsberg G I N S B E R G. समाजशास्त्र मानवीय अंतःक्रियाओं और अंतर संबंधों उनकी दशाओं और परिणामों का अध्ययन है। George Simmel G E O R G E S I double M E L George Simmel समाजशास्त्र मानवीय अंतर संबंधों के स्वरूपों का विज्ञान है। अगला है समाजशास्त्र समूह का अध्ययन है। सामाजिक अंतःक्रियाएँ समूह के जन्म के कारण होती हैं। समूह के जन्म का कारण होती है सामाजिक अंतःक्रियाएँ तथा समूह का स्थायित्व तो उस समाज का केंद्र बिंदु होता है, जो समाजशास्त्र के अध्ययन का प्राथमिक लक्ष्य होता है। अतः कुछ विचारकों ने समाजशास्त्र को समूह में मानव व्यवहार का अध्ययन स्वीकार किया है। समाजशास्त्र समूह का अध्ययन मानने वाले विचारकों की परिभाषा निम्नलिखित है। पार्क एवं Burgess P A R K Park एवं B U R G E S Burgess. समाजशास्त्र सामूहिक व्यवहार का विज्ञान है। Kimball Young K I M B A double L Y O U N G Kimball Young. समाजशास्त्र समूहों में मनुष्यों के व्यवहार का अध्ययन है। लुंडबर्ग एवं अन्य L U N D B E R G Lundberg and others. समाजशास्त्र वैज्ञानिक पद्धति द्वारा प्राप्त मानव के सामाजिक व्यवहारों से संबंधित सामान्यीकरण का अध्ययन है। Johnson J O J O H N S O N Johnson. समाजशास्त्र वह विज्ञान है जो सामाजिक समूहों का उनके आंतरिक स्वरूपों या संगठन के स्वरूपों, उन प्रक्रियाओं जो इस संगठन के स्वरूपों को बनाए रखती हैं या परिवर्तित करती हैं और समूह के बीच पाए जाने वाले संबंधों का अध्ययन करता है। अगला है समाजशास्त्र सामाजिक संबंधनों का, संबंधों का अध्ययन करता है। इस विचारधारा के अनुसार समाज केवल सामाजिक संबंधों की एक व्यवस्था है। इस कारण समाजशास्त्र को एक ऐसे विज्ञान के रूप में स्पष्ट करना उचित है जो सामाजिक संबंधों का व्यवस्थित रूप से अध्ययन कर सके। मुख्य परिभाषाएँ निम्नलिखित हैं। MacIver and Page M A C I V E R MacIver and Page P A G E समाजशास्त्र सामाजिक संबंधों के विषय में है और संबंधों के जाल को हम समाज कहते हैं। Green G R W N Green समाजशास्त्र इस प्रकार मनुष्य का उसके समस्त सामाजिक संबंधों के रूप में सम, समन्वय करने वाला और अनुमान करने वाला विज्ञान है। Arnold M Rose A R N O L D Arnold M R O S E Rose समाजशास्त्र मानव संबंधों का विज्ञान है।
समाजशास्त्र सामाजिक क्रियाओं का अध्ययन करता है। कुछ समाजशास्त्रियों का विचार है कि समाज को समझने के लिए उसके स्वरूप, अंतःक्रियाओं, सामाजिक संबंधों या समूह का अध्ययन ही पर्याप्त नहीं होता, अपितु मनुष्य की सामाजिक क्रियाओं के अध्ययन के बिना समाजशास्त्र को समझा नहीं जा सकता। इस विचारधारा वाले विद्वानों की परिभाषाएँ निम्नलिखित है। Max Weber, M A X W E B R, Max Weber. समाजशास्त्र वह विज्ञान है जो सामाजिक क्रियाओं द्वारा व्याख्यात्मक ज्ञान प्राप्त करने का प्रयास करता है। Talcott Parsons, T A L C O double T, Talcott P A R S O N S, Parsons. समाजशास्त्र सामाजिक क्रिया को परिभाषित करता है तथा सामाजिक क्रियाओं के प्रभाव का अध्ययन करता है। विभिन्न आधारों पर प्रतिपादित उपरोक्त परिभाषाएँ समाजशास्त्र के बहुपक्षीय स्वरूप की विवेचना करती है। समग्र रूप से यह कहा जा सकता है कि समाजशास्त्र वह विज्ञान है जो सामाजिक समूहों, सामाजिक संबंधों, सामाजिक अंतःक्रियाओं व सामाजिक संस्थाओं का वैज्ञानिक अध्ययन प्रस्तुत करता है। उपरोक्त परिभाषाओं के आधार पर हम निम्नलिखित निष्कर्ष निकाल सकते हैं। समाजशास्त्र समाज का वैज्ञानिक अध्ययन है। समाजशास्त्र सामाजिक संबंधों का अध्ययन है। यह मनुष्य और मनुष्य तथा समूह और समूह के बीच सामाजिक संबंधों का अध्ययन करता है। यह मानवीय अंतःक्रियाओं और व्यवहारों का अध्ययन करता है। यह सामाजिक सांस्कृतिक घटनाओं का अध्ययन करता है। यह सामाजिक संबंधों के स्वरूपों का अध्ययन करता है। यह समूहों में मानव व्यवस्था का अध्ययन करता है। यह सामाजिक कार्य का अध्ययन करता है। यह सामाजिक व्यवस्था का अध्ययन करता है। यह समूह में मानव व्यवस्था का अध्ययन करता है। यह सामाजिक जीवन और घटनाक्रमों का अध्ययन करता है। इसके बाद हम कौन-कौन से प्रश्न देखेंगे उनको देख लेते हैं। फिर उसके बाद इस अध्याय में टोटल कितने प्रश्न हैं? एक प्रश्न हम देख चुके हैं, टोटल पाँच प्रश्न हैं। दूसरा प्रश्न है इस, जो तीसरा प्रश्न है, हम यहाँ पे दो प्रश्नों को देख चुके हैं। तीसरा प्रश्न हम देखेंगे, समाजशास्त्र को परिभाषित कीजिए तथा इसकी विषय सामग्री की विवेचना कीजिए अथवा समाजशास्त्र को परिभाषित कीजिए और समाजशास्त्र की विषय वस्तु संबंधी समाजशास्त्रियों के विचारों की विवेचना कीजिए अथवा सोरोकॉन के अनुसार समाजशास्त्र की विषय वस्तु की विवेचना कीजिए अथवा समाजशास्त्र की विषय वस्तु सामाजिक संबंध है। विभिन्न समाजशास्त्रियों के विचारों के संदर्भ में स्पष्ट कीजिए। तो ये प्रश्न है। इसके बाद जो प्रश्न है चौथा, समाजशास्त्र की परिभाषा दीजिए तथा इसका विषय क्षेत्र बताइए अथवा समाजशास्त्र के विषय क्षेत्र के बारे में प्रमुख संप्रदायों की व्याख्या कीजिए अथवा समाजशास्त्र की व्याख्या कीजिए, इसके क्षेत्र की विवेचना कीजिए अथवा यथारूपेण संप्रदाय क्या है, आलोचनात्मक विवेचना कीजिए अथवा समाजशास्त्र के क्षेत्र के संबंध में जॉर्ज सिमेल तथा इमाइल दुर्खीम के विचारों की परीक्षण कीजिए।
और सबसे लास्ट पांचवा प्रश्न हम क्या देखेंगे, आधुनिक समाज में समाजशास्त्र के महत्व की विवेचना कीजिए अथवा समाज शास्त्र के अध्ययन की क्या उपयोगिता है व्याख्या कीजिए अथवा समाजशास्त्र के महत्व पर प्रकाश डालिए। इसके बाद हम अध्याय तीन देखेंगे। अध्याय तीन क्या है? समाजशास्त्र की उत्पत्ति एवं विकास, origin and development of sociology. चलिए चर्चा को समाप्त करते हैं। धन्यवाद।